और प्रधानमंत्री जी को भी जगाएँ कि लगभग चार तारीख को उनकी सरकार बन गई थी और लगभग इतने दिन हो गए अभी तक उनकी भी, उनका भी कोई ना कोई ट्वीट आया, ना कोई बयान आया है नीट को लेकर। वो बार बार जब एग्ज़ाम होता है उससे पहले परीक्षा पे बहुत चर्चा करते हैं हर साल, अब उन्हें पेपर लीक पर चर्चा करनी चाहिए। एनटीए पर जाँच हो रही है और उस जाँच की जो अध्यक्षता कर रहे हैं वो एनटीए के खुद के एम्प्लॉय हैं, जो पदाधिकारी हैं, वही अपनी जाँच कर रहे हैं। इसका मतलब ये, अगर मैंने चोरी करी है तो मैं अपनी जाँच खुद कर रहा हूँ। 24 तारीख को एक बड़ा संसद घेराव भी कर रहे हैं, छात्र संसद घेराव आने वाली 24 तारीख को, जिस दिन पहला सत्र संसद का शुरू हो रहा है। बार बार हमें प्रेस कॉन्फ्रेंस करना इसलिए भी जरूरी है कि आप देखेंगे रोज मीडिया खबरों के माध्यम से वो कुछ ना कुछ हमारे खुद के जो हमारे नेटवर्क हैं, कोचिंग अकेडमी के जो हमारे साथी जो PROTEST कर रहे हैं, जो नीट के छात्र PROTEST कर रहे हैं, उनके माध्यम से डेली नए नए खुलासे हो रहे हैं। आपने देखा था कि धर्मेंद्र प्रधान जी ने इस पर अभी तक एक ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी कुछ दिनों पहले, जिसमें उन्होंने क्लियर तौर पर बोला था कि ना तो ये पेपर लीक है, ना इसमें कोई धांधली है, खाली ग्रेस मार्क्स को लेकर कुछ चीजें हैं उनको हम क्लियर कर लेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने उसमें क्लियर कर दिया था, ग्रेस मार्क्स वाले बच्चों को दोबारा चांस देने की बात करी थी। उसमें हम सुप्रीम कोर्ट का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। लेकिन जिस तरीके से आपने देखा होगा कि गुजरात में और कल बिहार में भी, और कल बिहार में आपने देखा होगा, उसको मैं बोलूंगा गेस्ट हाउस कांड आपके सामने होगा, जिसमें एक मंत्री जी के भी नाम की आप लोगों के सामने कुछ मैंने मीडिया के माध्यम से न्यूज कटिंग्स भी देखी थी कि किस तरीके से उन बच्चों ने खुद ये कन्फेस करा है कि उन्हें चार घंटे पहले ये पेपर मिल चुका था नीट का एग्जाम। तो अब ये तो क्लियर हो गया है कि खाली ये पेपर ग्रेस मार्क्स तक ये स्कैम सीमित नहीं है, नीट का पेपर ही पूरा धांधली है। और कहीं ना कहीं मैं मानता हूं उसके पीछे अब धर्मेंद्र प्रधान जी जिस तरीके से एनटीए को बचा रहे हैं, सात तारीख को हमने इस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करी थी पहले, तो जब पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस हमने करी थी, हमने पहले ही ये मांग रखी थी कांग्रेस पार्टी ने भी, एनएसयूआई ने भी, कि इमीडिएटली एनटीए के ऊपर जांच शुरू करी जाए और वो जांच सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज की निगरानी में या करंट जज की निगरानी में, सीबीआई के जो आला अधिकारी हैं उनकी निगरानी में जांच शुरू करी जाए। तो उसके अगले दिन जांच तो शुरू हुई, पहली बार ये देखने को मिला कि एनटीए पर जांच हो रही है और उस जांच की जो अध्यक्षता कर रहे हैं वो एनटीए के खुद के एम्प्लॉय हैं, जो पदाधिकारी हैं, वही अपनी जांच कर रहे हैं। इसका मतलब ये, अगर मैंने चोरी करी है तो मैं अपनी जांच खुद कर रहा हूं। तो इसको देखते हुए ये तो समझ आ गया कि धर्मेंद्र प्रधान जी जो 24 लाख नीट के छात्र हैं उनको लेकर कितने गंभीर हैं। और अब तो मुझे ये भी शक थोड़ा जाहिर हो रहा है कि जिस तरीके से रोज खुलासे हो रहे हैं, आपने देखा होगा गुजरात के अंदर तो जो डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट हैं नीट के, उन तक को गिरफ्तार करा गया, जिस सेंटर पर एग्जाम हुआ था उसके प्रिंसिपल को गिरफ्तार करा गया। और ये जो गिरफ्तारियां हुई हैं गुजरात पुलिस ने करी हैं, ना कि किसी कांग्रेस पार्टी के किसी स्टेट में हुई हैं, ना कि किसी हमारे पदाधिकारी ने करी हैं, और पुलिस ने, गुजरात पुलिस ने गिरफ्तारियां करी हैं। गिरफ्तारी में पता चला कि लगभग ढाई करोड़ के ब्लैंक चेक्स तक रिसीव हुए।
उस ब्लैंक चेक्स में उन बच्चों से लिए गए जिनको पैंसठ लाख रुपए कमिटमेंट कर कर लिया जा रहा था कि आपका हम स्कोर बढ़ा देंगे और पैंसठ लाख रुपए पर बच्चा वो चार्ज कर रहे थे। उसके बाद कल बिहार में आपके सामने है किस तरीके से बच्चों ने खुद कन्फेस करा है। मैंने कल पुलिस की मीडिया बाइट्स भी देखी जो बिहार में इंसिडेंट हुआ उसके बाद। तो ये तो साफ हो गया है कि ये पूरा पेपर लीक भी हुआ है और पूरा स्कोर कार्ड को लेकर भी इसमें आपके सामने आपने नंबर्स देखे होंगे। तो हम तुरंत दोबारा मांग करते हैं कि अब एनटीए को तो बैन कर देना चाहिए। आपको पता होगा प्रकाश जावड़ेकर जी ने जब ये एनटीए शुरू करा था 2017 में तो सीबीएसई पर सवाल खड़े करे थे कि किस तरीके से सीबीएसई 10 या 15 पेपर एक साथ कराता है, बहुत ज्यादा सीबीएसई पर बर्डन है, कहीं ना कहीं सीबीएसई ये एग्जाम कराने में सक्षम नहीं है, इसलिए हम नेशनल टेस्ट एजेंसी लेके आ रहे हैं। ये प्रकाश जावड़ेकर जी ने, आप अगर उनका ट्वीट खोलेंगे 2017 का, वो ट्वीट में भी क्लियर ये मेंशन करते हैं कि 2017 में हम क्यों एनटीए लेकर आए। और आपको मैं बता दूं, आज के समय में जब ये 2017 में एनटीए लेकर आए बीजेपी की सरकार, तो जो वो वादा करते थे कि एग्जाम्स पे बर्डन कम पड़ेगा, जो गवर्नमेंट एजेंसीज हैं इसलिए हम एनटीए लेकर आ रहे हैं, वो कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा एग्जाम्स का जो कंडक्ट कराने का तरीका है बहुत ज्यादा पारदर्शिता के साथ होगा, ये वो वादा करते थे। लेकिन जिस तरीके से चीजें पिछले 3-4 दिन में निकल कर आई, कल सुप्रीम कोर्ट ने भी बोला कि अगर इसमें 0.1% भी कुछ अगर खामी होंगी तो हम सख्त कार्रवाई करेंगे। तो हम अब कोर्ट से भी एक अपील करेंगे और साथ के साथ धर्मेंद्र प्रधान जी से मेरी अपील है। और अब तो ये भी हमें शक होता है कि कहीं ना कहीं धर्मेंद्र प्रधान जी खुद एनटीए के साथ मिले हुए हैं इस पेपर लीक के कांड में, जो नीट का पेपर लीक हुआ है। वरना कोई भी सरकार, एक तरफ 24 लाख बच्चे हैं और दूसरी तरफ एनटीए है, तो ऐसा क्या उनको प्यार नजर आ रहा है एनटीए से धर्मेंद्र प्रधान जी को कि बार-बार अब उन्हें वो बचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो मेरी ये आप लोगों से भी एक, हम लोग 24 तारीख को एक बड़ा संसद घेराव भी कर रहे हैं, छात्र संसद घेराव आने वाली 24 तारीख को, जिस दिन पहला सत्र संसद का शुरू हो रहा है उस दिन ओथ लेंगे। हम Congress पार्टी के भी जो इंडिया अलायंस के हमारे सांसद हैं उन लोगों से भी हमने अपील करी है कि वो लेटर लिखें और प्रधानमंत्री जी को भी जगाएं कि लगभग 4 तारीख को उनकी सरकार बन गई थी और लगभग इतने दिन हो गए अभी तक उनकी भी, उनका भी कोई ना कोई ट्वीट आया ना कोई बयान आया है नीट को लेकर। वो बार-बार जब एग्जाम होता है उससे पहले परीक्षा पे बहुत चर्चा करते हैं हर साल, अब उन्हें पेपर लीक पर चर्चा करनी चाहिए। जिस तरीके से Congress पार्टी भी युवा न्याय लेकर आई थी, उसमें हमने पेपर लीक की बात करी थी, एक वादा भी करा था कि पेपर लीक से मुक्ति, तो वो हम ये जो वादा हम भी इसलिए कर रहे थे, कहीं ना कहीं हमें लग रहा था कि ये सरकार पेपर लीक से मुक्ति दिलाने में सक्षम नहीं है। तो दोबारा हमारी ये मांग भी है सरकार से कि 24 तारीख को जो संसद का सत्र शुरू हो रहा है उससे पहले एनटीए को अब तो बैन कर दें, तुरंत जांच कराएं। और नीट का जो एग्जाम है, पहले हम सिर्फ जांच की बात करते थे, लेकिन जिस तरीके से चीजें सामने आई हैं कि गुजरात में गिरफ्तारी, कल बिहार में तो पूरा क्लियर ये समझ भी आ गया कि किस तरीके से वो गेस्ट हाउस बुक करा गया, उन बच्चों ने खुद ये कन्फेस करा है, पुलिस ने जांच के माध्यम से बताया है। तो ये पेपर दोबारा नीट का एग्जाम दोबारा कराना चाहिए और एनटीए को बैन करना चाहिए। और बैन करने के साथ साथ जो आला अधिकारी एनटीए के इसमें जो मिली भगत से ये पूरा स्कैम हुआ है, उन पर इतनी सख्त कार्रवाई होनी चाहिए कि आने वाले जो एग्जाम्स हों, बच्चों का विश्वास टूट चुका है, जो कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होते हैं उससे भी। दिल्ली यूनिवर्सिटी का जब एंट्रेंस कॉमन एंट्रेंस टेस्ट हुआ था, एनटीए करा रही थी, जब एनटीए ने किस तरीके से एक दिन पहले एग्जाम पोस्टपोन कर दिया, और भी जो एग्जाम्स होते हैं जो देश भर में, छात्रों का विश्वास टूट चुका है। अगर इस विश्वास को दोबारा जिंदा रखना है तो एनटीए को बैन करना पड़ेगा। तो मेरी ये मांग है कि एनटीए को बैन करें, तुरंत एक जांच एजेंसी बड़े लेवल पर बनाई जाए, उसकी जांच शुरू करी जाए, और साथ के साथ अगर धर्मेंद्र प्रधान जी दोबारा बचाएंगे तो हमारा जो प्रदर्शन देश भर में चल रहा है नीट के छात्रों के साथ, वो आगे चलता रहेगा। और 24 तारीख को हम संसद घेराव भी करने जा रहे हैं। देश भर के जो नीट के छात्र हैं वो हमारे साथ हैं, उन्हीं के लिए हम ये आंदोलन कर रहे हैं, वो भी हमारे साथ दिल्ली आएंगे। और आप देखिए, एफआईआर होनी चाहिए थी एनटीए पर। अभी दो दिन पहले दिल्ली पुलिस ने मेरे साथ मेरे दिल्ली इंचार्ज एनएसयूआई के बैठे हनी बग्गा, इनके ऊपर भी एफआईआर करी। ये शांतिपूर्वक तरीके से हमारे 10 से 15 जो हमारे ऑफिस बेरर्स थे वो कुछ नीट के छात्रों को लेकर धर्मेंद्र प्रधान जी के घर पर गए, एक शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे थे। उस प्रदर्शन के आधे घंटे बाद पुलिस इनको ढूंढने निकली, हमारे दफ्तर तक आई और इन पर एफआईआर कर दी। सोचिए, धर्मेंद्र प्रधान जी को इतना क्या डर है कि वो प्रदर्शन होने से भी अपने आप को बचा रहे हैं। धर्मेंद्र प्रधान जी से हमने पूछा, उनके स्टाफ से, हमारे ऑफिस बेरर ने, कि हम मिलना भी चाहते हैं, वो एक शिक्षा मंत्री हैं, नीट के छात्रों को हम लेकर आए हैं, उन्हें मिलना तो छोड़िए, पुलिस बुला ली और उस प्रदर्शन को रोका। एक पीसफुल PROTEST था। और एफआईआर होनी चाहिए एनटीए पर, एफआईआर कर रहे हैं हमारे छात्र संगठनों पर, हमारे खुद एनएसयूआई के ऊपर भी एफआईआर करी है। और एफआईआर की मंशा भी हम बता देते हैं, ये मंशा है कि नीट के छात्रों का एनएसयूआई क्यों साथ दे रही है। उनको लग रहा है कि नीट के छात्रों के साथ एनएसयूआई खड़ी है, कहीं ना कहीं मुद्दा अब पूरे देश के सामने आ गया है, तो हम डरने वाले भी नहीं हैं। और 24 तारीख तक का हम खुले तौर पर अल्टीमेटम भी दे रहे हैं सरकार को कि तुरंत एनटीए बैन करे और ये एग्जाम की डेट निकाले कि एग्जाम री एग्जाम इमीडिएटली कराया जाए।